नमस्कार दोस्तों, पिछले दो दिनों से आप बार बार सुन रहे होंगे कि china का जो rocket है वो आपका crash हो चुका है Indian Ocean के अंदर। इसी को लेकर यहां पर nasa का बयान आया है और बहुत ही कड़ी प्रतिक्रिया आई है nasa की तरफ और उनके द्वारा बोला गया है कि ये बहुत ही इररिस्पांसिबल बिहेवियर है। आप यहां पर देख सकते हो, NASA denounces China over irresponsible standards after its rocket disintegrates over Indian Ocean. तो इसके बारे में तो मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली यहां पर nasa क्या कहना चाह रहा था, क्यों कह रहा था वो ऐसा, लेकिन इसके साथ साथ यहां पर कई लोगों को अभी भी प्रॉब्लम है कि एग्जैक्टली यहां पर हुआ क्या है, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आने वाले हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो इस साल, अगले साल जब भी, तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं जहां पर आपको हर एक चीज एक जगह उपलब्ध करा दिया जाता है। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हुआ क्या है और हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो china ने एक rocket launch किया था। अब आपको मैं बता दूं कि 2022 तक china का प्लान है एक अपना खुद का space स्टेशन बनाने का, जिसका नाम उन्होंने बोला है तियान हे। यहां पर आप देख सकते हो ये पूरा एक इस प्रकार का स्टेशन होगा और जो space स्टेशन होता है वो काफी लार्ज होता है, बड़ा होता है। अगर आपने इंटरनेशनल space स्टेशन देखा होगा तो समय-समय पर यहां पर बहुत सारे जो पार्ट्स हैं इसके वो भेजे जाते हैं। तो जैसा कि आप राइट साइड में देख पा रहे होगे इसमें बहुत सारे पार्ट्स लगे हैं, तो कई बार इसको भेजा जाएगा। बताया जा रहा है कि दस बार rocket launch किया जाएगा तब जाकर ये जो पूरा space स्टेशन है वो तैयार होगा 2022 तक। लेकिन क्या हुआ, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को एक पर्टिकुलर पार्ट को यहां पर भेजा गया। इसका एक पर्टिकुलर पार्ट जो है तिहान है, आप यहां पर देख सकते हो ये वाला जो पार्ट है, इसको भेजने के लिए यहां पर इन्होंने china ने अपना सबसे सुपीरियर rocket launch किया। बोलने के लिए तो वो सुपीरियर बोलते हैं इसको, लेकिन अब आप खुद मैं आपको बताऊंगा वीडियो में कि किस तरह से ये बहुत ज्यादा डेंजरस हो सकता है। तो यहां पर long march 5B इसके माध्यम से भेजा गया, जिसमें यह देखने को मिला कि उसका एक पर्टिकुलर पार्ट, rocket का पर्टिकुलर पार्ट, वो आपका धरती की तरफ वापस आ रहा है और फाइनली जाकर वो Indian Ocean में crash कर जाता है। यहां पर आप देख सकते हो यह है आपका Maldives, और Maldives के वेस्टर्न पार्ट में आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए, वैसे तो पूछेगा नहीं यूपीएससी इस तरह के क्वेश्चन, लेकिन by chance you never know कि किस प्रकार से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो वेस्टर्न साइड, अगर ईस्टर्न साइड या फिर नॉर्दर्न साइड कुछ आता है वो गलत हो जाएगा। तो बेसिकली क्या हो रहा था, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को यहां पर जब rocket launch किया गया था उसके बाद कई सारे स्पेकुलेशंस लगाए जा रहे थे कि क्या यहां पर जो एक उसका टुकड़ा है, rocket का टुकड़ा है, क्या वो वापस धरती पर गिरेगा, कब गिरेगा, क्या वो किसी प्रकार का नुकसान पहुंचा सकता है। इसको लेकर काफी ज्यादा यहां पर क्रिटिसिज्म किया जा रहा था और एक तरह से nasa ने भी इसको लेकर अब फाइनली बोला है कि यहां पर जो china है वो काफी ज्यादा जो उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो काफी पुअर है। तो यहां पर सबसे पहले अब हम देख लेते हैं कि जो chinese rocket launch किया गया था उसकी वजह से चिंता क्यों बढ़ गई थी। तो देखिएगा, कोई भी जो rocket होता है ज्यादातर आपको देखने को मिलेगा उसमें बूस्टर्स लगे रहते हैं, इस प्रकार के छोटे-छोटे साइड्स में बूस्टर लगे रहेंगे। और एक क्या होता है कि जब rocket launch होता है उस समय उस बूस्टर की आवश्यकता पड़ती है, मतलब लिफ्ट करने में, रॉक-, rocket को लिफ्ट करने में ये जो बूस्टर्स हैं वो बहुत काम आते हैं। तो एक पर्टिकुलर हाइट पर जाने के बाद इन बूस्टर्स को क्या किया जाता है, सेपरेट कर दिया जाता है, वो अलग हो जाते हैं। और यूजुअली आपने देखा होगा कि जो आपका rocket launch किया जाता है वो ओशियंस के किनारे होता है। तो बेसिकली ये वाला जो आपका बूस्टर है वो ओशियंस में जाकर गिर जाता है ताकि किसी भी पर्सन को कोई चोट ना आए। लेकिन यहां पर जो हम बात कर रहे हैं long march 5B की, ये जो आप rocket देख सकते हो इनका थोड़ा सा अलग स्ट्रक्चर है बाकी के मुकाबले। यहां पर भी आपको बूस्टर देखने को मिल रहा होगा, लेकिन इसके साथ साथ यहां पर देखिए एक बड़ा सा इसको कहा जाता है कोर स्टेज। यहां पर आप देख पा रहे हो ना, ये 10 फ्लोर जितना बताया जाता है, 10 फ्लोर जितना, ये 30 मीटर सेक्शन है। इतना बड़ा सेक्शन कोर स्टेज का किसी का नहीं देखने को मिलता है। तो यूजुअली क्या होता है, बूस्टर निकलने के बाद कोर स्टेज को भी सेपरेट होना पड़ता है ताकि ऊपर वाला जो आप एकदम सबसे ऊपर देख रहे हो पे लोड वाला जो स्टेज है, इसी के अंदर तियान हे जो space स्टेशन का पार्ट था वो आपका ऑर्बिट में जाना था। तो ये वाला जो पार्ट है वो तो ऑर्बिट में चला गया, उसमें कोई दिक्कत नहीं हुई। लेकिन यहां पर ये वाला जो कोर वाला स्टेज है, इसी की हम बात कर रहे हैं, इसी कोर स्टेज ये धरती पर गिर गया Maldives के वेस्टर्न साइड में। तो बेसिकली यहां पर क्या हुआ था कि बूस्टर सेपरेट होने के बाद ये जो पूरा पार्ट आप देख रहे हो ना, ये पेलोड के साथ कोर वाला स्टेज भी जो है वो आपका ऑर्बिट में चला गया। ऑर्बिट में जाने के बाद यहां पर बहुत ज्यादा फ्रिक्शन हुआ और उसके बाद वो अनकंट्रोल हो गया और लो earth ऑर्बिट से ही ये धरती पर वापस गिरने लगा 25,000 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से। इतने बड़े स्पीड से ये गिरने लग गया और यहां पर चिंता हो रही थी पूरे विश्व में, बार बार china को बोला जा रहा था कि क्या ये आ, कहीं गिर सकता है, क्या हो सकता है। china इसको पूरी तरह से डिनाई कर रहा था संडे तक, लेकिन फाइनली जाकर यहां पर संडे को china का बयान आता है कि जी हां, यहां पर जो rocket है वो धरती पर गिर रहा है। और यहां पर बताया गया कि जो मेडिटेरेनियन सी है उसके ऊपर ये बेसिकली आपका धरती पर गिरना स्टार्ट हुआ, फिर अरेबियन पेनिनसुला होते हुए फाइनली जाकर Maldives के वेस्टर्न साइड में, मैंने अभी आपको मैप में दिखाया, वहां पर जाकर ये गिर गया। लेकिन काफी सारे लोग यही अंदाजा लगा रहे थे कि यहां पर ये जो, ये जो आपका टुकड़ा है rocket का वो बहुत, वो कोई ऐसा हार्म नहीं करेगा ह्यूमंस को, क्योंकि आपको समझना है, एक तो सबसे बड़ी बात है कि कोई भी जो rocket वापस धरती पर री एंटर करता है तो वो एटमॉस्फेयर में ही फ्रिक्शन की वजह से आ, काफी हद तक खत्म हो जाता है। और अगर बाई चांस गिरता भी है धरती पर तो धरती पे तो आपको पता ही है काफी बड़ा हिस्सा पानी का है, और लैंड में भी अगर आप देखोगे जमीन पर तो अन इनहैबिटेड प्लेस देखने को मिलेगा। तो ये सारे कारणों की वजह से ज्यादातर लोग सोच रहे थे कि शायद ह्यूमंस को हार्म नहीं होगा, लेकिन इसी बीच यहां पर बहुत सारे क्वेश्चंस रेज हो जाते हैं कि जिस प्रकार की जो, जो टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहा है china, क्या वो सही है? क्योंकि ये जो इंसिडेंट हुआ है, ये मैं आपको बता दूं, ये 1991 के एक इंसिडेंट हुआ था जो कि रशिया का यहां पर space स्टेशन था सैल्यूट 7, उसके बाद ये सबसे बड़ा इंस्टेंस बताया जा रहा है। इनफैक्ट पिछले साल, लास्ट ईयर भी मैं बता दूं, यही वाला जो rocket था वो आपका आइवरी कोस्ट के पास जाकर गिरा था। ऑल्दो वहां पर किसी को चोट तो नहीं आई थी, लेकिन स्टिल कई सारे बिल्डिंग्स वगैरह यहां पर डैमेज हुए थे। तो इसी की वजह से बार बार क्वेश्चंस रेज होता है china के ऊपर कि वो किस प्रकार की टेक्नोलॉजी को डेवलप कर रहा है, किस तरह की ट्रांसपेरेंसी नहीं रख रहा है। तो यहां पर सबसे बड़ा एक और क्वेश्चन आता है कि क्या ये china की मिस्टेक थी, ये जो वापस धरती पर गिरा है। एक तो होता है कि चलो टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई, कुछ हो गया, उसका तो कोई कुछ नहीं कर सकते हैं, वो तो किसी देश से हो सकता है। लेकिन यहां पर जो china टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहा है क्या वो सही है, इसके बारे में हम थोड़ा देख लेते हैं। तो यहां पर जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कोई भी जो टुकड़ा होता है rocket का, अगर उसको वापस धरती पर आना होता है तो एक सर्टेन स्टेज पर जाने के बाद उसको सेपरेट कर दिया जाता है। जैसे बूस्टर वाला मैंने आपको बताया था, और जो कोर स्टेज भी होता है उसको भी सेपरेट कर दिया जाता है ताकि वो ओशियंस पे जाकर गिर जाए। लेकिन यहां पर प्रॉब्लम क्या है कि china ने ऐसा नहीं किया। china ने जानबूझकर उसको एक अलग, ये वाला जो rocket है वो थोड़ा सा अलग है, वो उसको और ज्यादा यूटिलाइज करना चाहता है, जिसकी वजह से ये वाला जो पार्ट है ना वो भी आपका ऑर्बिट में चला गया। अगर वो पहले ही एक सर्टेन स्टेज में गिर जाता तो ओशियंस में जाकर गिर जाता तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन वो वाला जो स्टेज है वो भी यहां पर मेन पेलोड के साथ चला गया और उसके बाद धरती पर गिर गया, जिसकी वजह से काफी ज्यादा डेंजरस हो सकता था। और यहां पर चिंता की बात, जैसे मैंने आपको बताया कि 2022 आते आते जो पूरा space स्टेशन बनाना है तियानहे, वो जो मैंने आपको बताया, उसमें आप देखोगे तो 10 और मिशंस लगाए जाएंगे china के द्वारा। तो 10 मोर मिशंस यहां पर लॉन्च किए जाएंगे और इसी की वजह से यहां पर लोगों को चिंता है कि क्या आगे भी इसी तरह का हमें सिचुएशंस देखने को मिल सकता है, क्योंकि यही सेम rocket का भी इस्तेमाल किया जाएगा, आपको समझना है। अब इसी को लेकर यूएस की तरफ से क्या रिस्पॉन्स आया, सबसे पहले तो यहां पर यह अंदाजा लगाया जा रहा था कि क्या यूएस जो है वो ये जो पर्टिकुलर टुकड़ा है rocket का, क्या उसको शूट डाउन कर देगा, मतलब कहीं धरती पर खतरा ना हो जाए, कहीं पर प्रॉब्लम ना हो जाए, क्या इसको शूट डाउन करेगा यूएस। तो जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं यूएस के लॉयड ऑस्टिन, उन्होंने इसको रूल आउट कर दिया, बट डायरेक्टली यहां पर जो ब्लेम है वो china के नेग्लिजेंस के ऊपर लगाया गया। लेकिन ऑब्वियसली बात है, china तो china है, यहां पर वो किसी के नहीं सुनता। उनका जो माउथ पीस न्यूज़पेपर है आप देख सकते हो ग्लोबल टाइम्स, उन्होंने यहां पर इस सारे क्रिटिसिज्म को दरकिनार कर दिया है, कह दिया है कि ये आउट ऑफ कंट्रोल नहीं था, यहां पर जो भी कुछ हुआ है इसकी वजह से कोई डेंजर पैदा नहीं होता, सिर्फ वेस्टर्न मीडिया ने इसको हाइप कर रखा। कैसे हो सकता है? अभी जस्ट मैंने आपको दिखाया कि बहुत ही कुछ ही दूरी पर जो Maldives है उसके जस्ट कुछ ही दूरी पर यहां पर वो गिरा था। बाई चांस अगर कहीं पर कुछ हो जाता, हादसा हो जाता, फिर यहां पर उसकी जिम्मेदारी किसकी होती, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। और इसी को देखते हुए फाइनली जाकर जो nasa एडमिनिस्ट्रेशन है, एडमिनिस्ट्रेटर है उनके बिल नेल्सन, उन्होंने यहां पर क्लियर तौर पर बोला है कि space faring nations must minimise the risk. सबसे पहले तो जो भी space स्टेशन और space की जो चीजों में इन्वॉल्व है उनको अपने रिस्क को मिनिमाइज करने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन china जो है वो दूसरा रुख अपनाता है, वो मैक्सिमाइज करने की कोशिश करता है ताकि उसी को ज्यादा से ज्यादा फायदा हो सके। और जिस प्रकार की ट्रांसपेरेंसी रखनी चाहिए, मतलब सभी विश्व को बताना चाहिए कि इस तरह से हम चीजों को कर रहे हैं, ऐसा होगा, तो यहां पर ट्रांसपेरेंसी नहीं रखता। जैसे कि यहां पर china को भी पता था कि वो आपका धरती पर गिरेगा, लेकिन वो मानने के लिए रेडी नहीं था संडे तक, जब तक यहां पर चीजें हो नहीं गई। और फाइनली जाकर यहां पर क्लियर जो, जो nasa है उन्होंने कहा है कि China is failing to meet responsible standard. जिस प्रकार का स्टैंडर्ड यहां पर space एजेंसीज को रखना चाहिए वो विफल हो रहा है china इसको फॉलो करने में। तो ये पूरा वीडियो था जहां पर हमने बात किया nasa के द्वारा स्लैम किया गया है china का जो पूरा rocket क्रैश हुआ उसको लेकर। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं। आपको, आपने सुना होगा भारत का जो इसरो है उसके द्वारा पीएसएलवी हो गया, जीएसएलवी हो गया, इसका इस्तेमाल किया जाता है। क्या आप मुझे बता सकते हो कि जीएसएलवी में किस प्रकार का फ्यूल इस्तेमाल किया जाता है? इसमें यहां पर चार ऑप्शन है, तो ध्यान से पढ़िएगा। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही। अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, आप टेलीग्राम से भी ले सकते हैं। यहां पर मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हैं। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.